नमस्कार दोस्तों वेलकम टो आसे अस्टोलाजी मैं नीतु से राहू केतु और शनी से अगर राहत पाना चाते हैं राहू केतु और सनी की पीड़ा से बचना चाहते हैं क्या करना चाहिए चलिए जान लेते हैं अगर आपके कुंडली में शनी के दोश हैं या फिर आपके उपर सनी की साड़ी साती या फिर ढहिया चल रही है तो प्रतेक सनिवार को नदी में बहते हुए जल में कोई भी बहता हुआ जलो नदी है जाएं बहता हुआ कैसा भी जल है आपको क्या करना है काले तिल एक मुठी बहा देने है ऐसा करने से सनी दोस में लाव मिलता है सनी दोस से छुटकारा मिलता है काले तिल को दान करने से आपका राहू और केतु बहुत ज़्यादा स्ट्रॉंग बनता है राहू और केतु के दुस्प्रभाव समापत हो जाते हैं जरुत मन को शन्वार वाले दिन काले तिल डान कर दीजिए इसके साथ ही काल सर्फ दोश और पित्र दोश से भी मुक्ती मिलती है काल सर्फ दोश और पित्र दोश इस उपाये से बहुत ही फायदा मिलता है तो इतने सारे फायदे हैं काले तिल के दोस्तों अगर आपको वीडियो मेरे पसंद आई वीडियो लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें फिर मिलेंगे जै माता दी